अस्सलाम दोस्तों, कैसे हैं आप सब? मैं आप सबको YouTube channel English Literature पे welcome कहती हूँ। हम लोग जो शॉर्ट स्टोरीज़ के कलेक्शन को डिस्कस कर रहे हैं that is In Other Rooms Other Wonders, जिसको 2009 में पब्लिश किया गया। इसके जो राइटर थे उनका नाम है Daniyal Mueenuddin. ये हमारा इस वर्क के ऊपर सेकंड लेक्चर है। फर्स्ट लेक्चर में हम लोगों ने समरी डिस्कस की नवाबदीन इलेक्ट्रिशियन की। सेकंड लेक्चर में हम लोग जो सेकंड स्टोरी है सलीमा की, उसके बारे में बात करने वाले हैं। इस करेक्टर के थ्रू राइटर फेमिनिज्म के थीम को हाईलाइट करेगा, एक्सप्लोइटेशन ऑफ वुमेन को हाईलाइट करेगा, साथ ही साथ हाईलाइट करेगा हैव्स एंड have nots को। जैसे कि मार्क्सिज्म का थीम हमने प्रीवियस लेक्चर में भी देखा था, इसमें भी देखेंगे। इसमें हमें सफरिंग ऑफ वुमेन दिखाई जाएगी, दिखाया जाएगा कैसे एक चौदह साल की लड़की और उसको अपनी लाइफ के अंदर कितनी स्ट्रगल करना पड़ी पड़ी और एट the end struggle करते करते उसकी मौत हो गई। तो डेथ का थीम डोमिनेंट है, जो कि हमने नवाबदीन इलेक्ट्रिशियन के अंदर देखा, थिफ भी मर गया था और यहाँ पे भी ये जो लड़की है सलीमा, ये भी मर जाएगी। एनी how हमारी जो समरी हम करते हैं शुरू। सलीमा ये एक ऐसी शॉर्ट स्टोरी है जिसके अंदर एक पुअर लड़की की स्टोरी बताई जाएगी जो कि एक चैलेंजिंग चाइल्डहुड है, जिससे अपने बचपन से ही कोई ना कोई चैलेंज, कोई ना कोई सफरिंग, कोई ना कोई स्ट्रगल फेस करना पड़ी है, कोई ना कोई सब्जुगेशन, एक्सप्लोइटेशन फेस करना पड़ी है। इवन जब she was a child, वो एक बच्ची थी, तो इसके फादर जो थे वो ड्रग एडिक्ट हो चुके हुए थे और इसकी मदर जो थी वो पैसों के लिए दूसरे लोगों के पास जाती थी, दूसरे लड़कों के साथ टाइम स्पेंड करती थी, लाइक अ प्रोस्टिट्यूट, एक तवाइफ की तरह। और इवन के सलीमा को उसके फादर ने मारा भी उसके बचपन में और सेक्सुअली अब्यूज्ड भी किया। फिर ऐसा होता है कि
एक आदमी जो कि लाहौर से आया होता है, इसके विलेज में एंटर होता है, सलीमा को पसंद आ जाता है और Salima for the sake of.
Relief and escape क्या करती है, अपना पूरे पुअर विलेज छोड़ के भाग जाती है उस सिटी ब्राइट लड़के के साथ। अब इस, इसकी शादी को दस साल हो जाते हैं और इसका हस्बैंड भी ड्रग एडिक्शन में इंडल्ज हो जाता है। अब ड्रग एडिक्शन में इंडल्ज इंडल्ज होने की बेस पे इसका हस्बैंड एक्सप्लॉइट कर रहा होता है अपनी वाइफ को, जैसे कि उसके फादर ने किया था। किसके फादर ने? जब ये छोटी थी तब इसके फादर ने जिस तरह इसको एक्सप्लॉइट किया था, बिल्कुल वैसे ही इसका हस्बैंड इसको एक्सप्लॉइट कर रहा है। अब अपनी लाइफ को प्रॉपर वे में चलाने के लिए सलीमा जो है वो ब्यूरोक्रेट जिसका नाम के के हारूनी है, वही ब्यूरोक्रेट जिसके घर में नवाब दिन भी काम करता था प्रीवियस स्टोरी में। अच्छा, अब के के हारूनी के घर के अंदर यहाँ पे ये हाउस क्लीनर के तौर पे काम करना शुरू कर देती है, जबकि इसका हस्बैंड बिल्कुल वर्थलेस हो चुका हुआ है, उसने अपने आप को ड्रग्स के अंदर इन्वॉल्व करके खुद को ज़ाया कर लिया हुआ है।
अब न्यू प्लेस है, न्यू वर्क प्लेस के अंदर अपनी पोजीशन को मेंटेन करने के लिए Salima offers her body as an object to gain favours like her mother. ठीक है, अपनी माँ की तरह ये भी अपनी बॉडी को एज अ प्रोस्टिट्यूट यूज़ करती है। पहले वहाँ पे एक कुक होता है हसन, ये उसके साथ टाइम स्पेंड करना शुरू कर देती है। हसन जो है इसको यूज़ करके छोड़ देता है और सलीमा को दिख रहा होता है कि अब सब कुछ इसके लिए होपलेस का एलिमेंट है कि ये फर्दर यहाँ पे एडजस्ट नहीं कर पाएगी, इस जगह पे नहीं रह पाएगी। एक्चुअली ये चाहती थी कि जो इसकी जॉब है वो परमानेंट रहे। एनी how then Harooni के मेंशन के अंदर उसका मोस्ट रिस्पेक्टेड सर्वेंट होता है रफ़ीक, ठीक है, जो कि राउंड अबाउट फोर्टी ईयर्स है, काफ़ी बड़ा है सलीमा से और ये शादीशुदा भी है, इसके दो बेटे भी हैं। तो सलीमा को रफ़ीक से और रफ़ीक को सलीमा से प्यार हो जाता है। They both spend time together और इनका फिर एक बेटा होता है जिसका नाम रखते हैं अल्लाह बख्श। अब स्टोरी जब प्रोसीड करती है फिर रफ़ीक को रियलाइज़ होता है कि उसने गलत किया अपनी पहली बीवी के साथ और अपने बच्चों के साथ। इसके दो बेटे हैं और इसकी बीवी है, इसने उनके उनके साथ गलत किया, उनको धोखा दिया। और ये रियलाइजेशन कब होती है इसको? जब एक दिन रफ़ीक को उसकी वाइफ की तरफ से लेटर आता है जिसमें जो वाइफ है वो बात कर रही होती है कि हम हमारा जो रिलेशनशिप है उसको रिपेयर करते हैं। तब जो रफ़ीक है वो डिसाइड करता है कि वो सलीमा को छोड़ देगा और वापस अपनी फैमिली के पास जाएगा। अब सल, जो सलीमा है उसको फोर्स करता है वो रफ़ीक के जाओ तुम वापस अपने एडिक्टेड हस्बैंड के पास जो ड्रग लेता है उसके पास वापस चली जाओ। और फिर स्टोरी के अंदर जो के के हरूनी था उसकी डेथ हो जाती है और डेथ के बाद जितने सीनियर सर्वेंट्स हैं सिर्फ और सिर्फ उनको जॉब दी जाती है। एनी how के के हरूनी के डेथ के बाद सलीमा की केयर करने वाला वहाँ पे कोई भी नहीं होता, रफ़ीक भी नहीं। इवन जो सलीमा है वो बैक करती है, प्लीड करती है, रिक्वेस्ट करती है रफ़ीक की कि वो इसका और इसके बच्चों का ख्याल रखे, लेकिन वो रिफ्यूज़ कर देता है। एनी how जो फिर सलीमा है वो ड्रग लेना शुरू कर देती है, बीमार हो जाती है काफ़ी और उसके बाद इसकी डेथ हो जाती है। और जो इसका बेटा होता है अल्लाह बख्श, वो एक होमलेस स्ट्रीट किड बन जाता है, एक गली का बच्चा, एक बेगर। और इसी के साथ इसकी जो स्टोरी है वो ख़त्म हो जाती है, जहाँ पे दिखाया गया कि विमेन सफरिंग की बात की राइटर ने, लव एंड ऑब्लिगेशन के थीम की बात की, एस्केपिज्म के थीम की बात की, डिज़ायर एंड नीड की बात की, एक्सप्लॉयटेशन ऑफ पुअर क्लास की बात की, यहाँ पर एडिक्शन के थीम को हाईलाइट किया गया, सब्जुगेशन एक्सप्लॉयटेशन के थीम को हाईलाइट किया गया, प्रोस्टिट्यूशन के थीम को हाईलाइट किया गया, how a women become a prostitute. जैसे पॉवर्टी ने फोर्स किया था एक चोर को चोरी करने के लिए, वैसे ही पॉवर्टी ने फोर्स किया एक औरत को प्रोस्टिट्यूट बनने के लिए।
तो एनी how यहाँ पे स्टोरी हुई कंप्लीट। I hope कि आपको ये स्टोरी अच्छे से क्लियर हो चुकी होगी। अगले वीडियो में फिर मिलते हैं अगली स्टोरी के साथ जो है about a burning girl. Thank you so much for watching this video. Video पसंद आई तो वीडियो को लाइक भी करिएगा, कमेंट में बताइएगा भी, और हमारे चैनल को शेयर भी करिएगा और सब्सक्राइब भी करिएगा। अल्लाह हाफिज़।